रात वो अब्बा से मिलने के जब फात्मा करीब नहीं थी तो उनका हाथ पकड़कर नर्मी से उन्हें उसने अपने फैसले का बताया सारी बात सुनकर वो नहीव से अंदाज में हलका सा मुस्कुराए पाकर साब से मिलने न वो तुम्हे काम समझा देंगे बहुत धीमी आवाज में वो बस इतना सा कह पाए थे और जिशान मेरा दोस्त है कोई मदद चाहिए तो उससे कह देना फिर उन्होंने आंके मोद ली बेमारी वाहिद शेय नहीं होती तो इनसान को ढढ़ा सकती है दुख ज्यादा जोरावर होते हैं वो भी तूट चुके थे उससे रोहेल पे पहले से भी ज्यादा घुसा आया फात्मा से सामना हुआ तो बस सरसरी सा बताया कल मैं अबा के आफिस चाहूंगी उन्होंने हैरत से उसे देखा क्यों अबा ने कहा था अच्छा आप ये कारोबारी बातें उनसे मत कीजिए अगर डॉक्टर ने मना किया है वो नगा बचा कर पास से निकल गई वो फात्मा को जानती थी उसे मालूम था कि वो उसके पैसले पे बहुत खुश नहीं होंगी और खुश तो शायद खुद भी नहीं होती वो खुद भी ऐसा नहीं चाहती थी ये पर्दे शाहना सफर नीचर और इस उन्ची सिया घूमने वादी कुरसी की तो शान ही अलग थी जिस पर वो इस वक्त बैठी थी अपने सिल्क से अबाया में मलबूस दोनों कोहनिया कुरसी के हद पे जमाई उंगलियों से दूसरे हाथ में मुझूद प्लाटीनियम घुमा प्लाटे हुए टेक लगा कर बैठी वो संजीतकी से सर हिलाती बाकर साब की ब्रीफिंग सुन रही थी नफासे से किये के नकाप में से जलकती आंके मतवच्छा अंदास में सुक्री हुई थी वो धेर उमर और शरीफ नफस से इंसान लगते थी और अब पूरी जानब शान इसे अब बाकी कंस्ट्रक्शन कंपनी के बारे में आगाही दे रहे थे बॉर्ड आप डारेक्टर्स, शेर होल्डर्स, कंपनी के जेरे तामीर प्रोजेक्ट्स, टेंडर्स वो सुन सब रही थी मगर बाद इस तलहात बहुत मुशकिल थी उसे सब समझ में नहीं आ रहा था रह रहकर उसे कारोबारी मामलात में अपनी कम इल्मी का अफसोस हो रहा था वो खुद को समझा रही थी कि अफसोस भी कम इल्मी का है ना के ताया को यू चैलेंज करने का मगर शायद आखरे जिकर पे उसे ज़्यादा अफसोस था कमपनी में 40% शेर्ज आपके वालिद की हैं में 20% फुरकान साब के 20% जाहिद साब के और 10% सेठी साब के हैं और आखरी 10% पहली दफ़ा उसने जुबान कोली और साथ ही आफस का दर्वाजा खुला हेया ने चौंग कर देखो और पिर नागवारी की एक लहन ने उसे सर से पाउं तक खेल लिया अगर उसे थोड़ा सा भी ख्याल आता कि आखरी 10% शेर्ज होल्डर वलीद लुगारी हो सकता है तो वो कभी आफस ना आती ओ आफस आई हैं वो आप पे जोर देता तन्जिया मसकराहट के साथ बहुत इतमाद से चलता अंदर आया बाकर साथ के चेरे पे नागवारी उबरी मगर वो खामोश रहे तो स्लिमान अंकल किसी टाप संपाल लेंगी उसके सामने कुर्सी पर खेंच कर वो टांग पर टांग रखकर बैठा क्या बिजनस एड्मिनिस्ट्रेशन में डिग्री आपनी तुर्की से ली है मगर अबा को तो आपने बताया था कि आप L.L.B. कर रही है तुम सिख्राना अंदास में कहता वो वाज़े तोर पर उसरात का हवाला दे रहा था ये तैह था कि पहली दफ़ा नकाब में देखकर अगर वो फोरण उसे पहचान गया था तो वज़ा यही थी कि उसने बाइस टाप से उसकी आमत के बारे में सुना था तब ही वो इतनी ही इतमाद से बेधड़ा किस आफिस में दाखिल हुआ था जिससे वो गालबन हमेशा होता था तो मैडम M.D. क्या इरादे हैं आपके क्या विस आफिस में तालबनाईजेशन प्राइच हो जाएगी वो जो खामोशी से लब भेंचे उसकी बात सुन रही थी उसने दाएं अब बुरू सवालिया उठाई सेया नकाब से जलकती आंखों की तख्ती वाज़े थी मैंने आपको पहचाना नहीं आपकी तारीफ बाकर सब ये कौन साब है मैं ये लुगारी साब के बुसरे में फसे हाथ मेज़ पे रखे वो जो इस तेजाईया अंदास से बोल्डे जा रहा था रुक क्या वलीद साब क्या मैंने आपको अपने आफिस में बुलाया था वलीद ने हसकर सर जटका मैडम है या बलके मिसिस है अब जब आपको इदर काम वलीद साब क्या मैंने आपको बुलाया था वो पहले से बुलंद और दरश्ट आवास में बोली वलीद की बुनुये सुकरी सरेमान अंकल के आफिस में आने के लिए मुझे इजाज़त वलीद साब क्या मैंने आपको बुलाया था वो बेहत उन्ची आवास में कहती गुर्जी से उट खड़ी हुई बाकर साथ भी एतरामन साथ ही उटे ताविदारी का सबूत वफदारी का एसास वलीद के पेशानी के बल गहरे होगे वो तेजी से उठा सुलिमान अंकर मेरे साथ ये सलूक कभी बरदाश न करते मैं आपके साथ इस से भी बत्तर सलूक कर सकते हूँ बाकर साथ इंसाब को बाहर जाना है प्लीज दर्वाजा खोल दे बाकर साथ ने जरा तजबजब से उसे देखा फिर पलटने ही लगे थे के वलीज ने हाथ उठा कर रूने रोका मैं देखता हूँ आप इस आफिस में कितनी दिन रहती हैं एक खश्मगे निगाब आकर साथ ने पर डालता वो तेजी से पर्टा हेहानी कुरसी पे वापिस बैटते हुए इंटर कॉम का रिसीवर उठाया दरखशा अगर यह आप दी मुझे दुबारा बिला इजाज़त अपने आफिस में दाखिल होता नजर आया तो आपके छुटी सुन लिया आपने और सुनाया तो उसने वलीद को था जो उसकी बात ख़तम करने के बाद ही बाहिर निकला था जी जी मैं अब बाके सेकेर्टरी बोकला गी थी बैठिये रिसीवर वापिस रखते हुए उसने बाके साब को बैठने का इशारा किया बाकी दस फीसेद शिर्ज इनके पास है मैं बाके साब के सिलसले के लाम बहीं से जुड़ा तब तक वो चंद गहरे सांस लेकर खुद को कमपोस कर चुकी थी पहले उमेर लुगारी आपके साया करते थे मगर गुजशता एक माँ से वो इलाज के सिलसले में बैरूने मुलक है चंद मजीद तफसिलात के बाद वोसे बौर्ड आफ डारेक्टर्स की आज मतवके मीटिंग के बारे में बताने लगे मैं एक ट्रेड सेंटर का प्रोजेक्ट है हमें वो हासिल करना है और यानि के ट्रेडर की निलामी है और हमें निलामी जीतनी है उसने दबे दबे जोज से उसकी बात काटी गुजरते गुजरते कभी कोई सूप सेरियल देखती थी तो उसमें अमूमन टेंडर्स की निलामी हो रही होती और मुखालिक कमपनियां बोली लगा रही होती सो कमस कम कुछ तो पता था उसे कंस्ट्रक्शन कमपनिय के मतालिक बाकिसाब लम्हे भर को खामोश हुए भी नफी में सर हिलाया नहीं मैं टेंडर की निलामी का मामला नहीं है अच्छा उसने खुब चुपाते हुए सर हिला दिया अब वो दरम्यान में नहीं बोलेगी खामोश रहकर बस सुनेगी असल में गुरूप ट्रेट सेंटर बनाना चाह रहा है वो इसके लिए मुखतलिब कमपनियों के आइडियास देखना चाहते है कोन उनकी जमीन को बेहतरीन तोर पे इस्तमाल करके ट्रेट सेंटर बना सकता है अगर हमारा आइडिया प्रूफ हो गया तो प्रोजेक्ट हमें मिल जाएगा ये हेड आर्किटेक्ट को भेजता हूँ वो आपको मजीद ब्रीब कर देंगे पाकिट साब मौदब अंदास में उठते हुए बोले हेड आर्किटेक्ट रिजवान बेक्स दर्मयान उमर के तजर्बे कार इनसान थे मगर उनका अंदास यू था गोया उनके सामने कोई अनपल रड़की वैटी हो जिसको ब्रीब करना वो अपनी शान में तो हींच समझते हूँ जान बूच कर मुश्किल इस्तलाहाद इस्तमाल करते हुए वो बहुत लापरवाई से उसको अपना काम दिखा रहे थे ये ट्रेड सेंटर है ये पारकिंग लाट है यहाँ हम यू करेंगे यहाँ यू हया उसी अंदाज में कमर सीट से लिकाई हतेलिया लाए बैठी बहुत तहमल से उनकी बात सुन रही थी अब आपको तो इतना पता नहीं होगा मैं बारहर ये इतना शानदार प्रोजेक्ट प्लैन है कि हमारत देखते ही गाहक फोरन से कार इधर पार्क करेगा और शापिंग शुरू कर देगा खेर मैं तो इस मोट के कुई में कभी कार पार्क ना करूँ कार को कुछ हो गया तो रहेल कभी नहीं चोड़ेगा कि वो उसकी कार थी मगर अब रहेली बहुत कुछ छोड़ दिया और कार तो जहान के पास थी पता नहीं वो इस वक्त क्या कर रहा होगा उफ है आ काम पे तवज्ज़ दो वो सर जटक कर उनकी तरफ मतवज्ज़ हो गई डिजाइन की उसे वाकिए कुछ समझ नहीं थी लेकिन अगर वो इतने काबिल आर्किटेक्ट इसकी तारीफ कर रहे थे तो यकीनन वो बहुत अच्छा होगा वो काईल हो गई थी बोर्ड और डारेक्टर की मीटिंग उसकी तवक्कों से ज़्यादा भुरी रही जब वो कामफरेंस रूम में दाखिल हुई वो नमभी कामफरेंस टेबल के दोनों इतराफ करसियों के कितारों पे सौडिट बूटिट अफराद मुनतजिर से बैठे थे सरबराही करसी खाली थी वो फाइल संभाले तेज तेज गदमों से चलती करसी तक आई कोई उसके लिए खड़ा नहीं हुआ उसने मेज पर परस रखा और कुरसी संभालते हुए फाइल खोली फिर गर्दन उठा कर देखा तो सब मर्द हज़रात उसी की तरफ मतवज़े थे ताया फुरकान साही चच्चा दावर भाई बली चांद गयर शनासा चेहरे लम्हे भर कुसका इतमाद डानो डोल हुआ जो लड़की इतना कुछ तनहा सहती है वो बहुत मस्बूत लड़की होती है उसने फोरण से खुद को संभाल लिया तमहीर के बाद वो अपने अजली पर पुर इतमाद और दोटो कंदास में कहने लगी सलिमान असकर के अटार्टी इंफेक्ट होने के नाते उनकी से इत्याबी तक मैं उनकी सीट संभालूंगी मुझे उमीद है कि किसी को इतरास नहीं होगा इतरास तो खेर है मगर क्या किया जा सकता है ताया फुरका ने नागवारी चुपाने की कोशिश किये बगएर हाद छला कर कहा उसने गर्दन मोर कर बहुत संजीत की से उने देखा जी सर मैं जानती हूँ कि बहुत से लोगों को इतरास होगा मगर चूँ के आप मेरे साथ हैं इसलिए मुझे इनकी परवा नहीं है अब काम की बात प्याती है उनको कुछ इस तरह से घेरा के ना वो वहां कर सके नहां वो मीटिंग के मकासिद की तरफ आगी उसके खलत पहमी थी के वली दुबारा उसके रास्ते में नहीं आएगा वली समेट करीबन सब ही हता के दावर भाई भी तमाम अर्से में उससे बात पबात सवाल करते रहे जान बूच कर कनफ्यूज करने वाले सवाल और फिर उसकी तवज़ पर इस तेजाई अंदास में सर जटक दिया घुसा उससे आया मगर उसे आईशे गुल की अच्छी लड़की की तरह तहमल से काम लेना था लेकिन आखिर में उसका सबर जवाब दे गया जब दावर भाई ने बहुत चुपते हुए अंदास में कहा मेडम आपका तो एल एल बी भी मुकमल ने हुआ तो आप एक कंस्ट्रक्शन फर्म की पेचीद्गिया कैसे समझ पाएंगी जब आप चार साल में दो दफ़ा इंग्लिश लेंग्विच में सपली लेकर बी ए कर सकते हैं और सिंपल एमे करके आज इधर बैठकर मुझसे सवाल जवाब कर सकते हैं तो फिर मुझे यकीन है कि मैं भी जल्दी कंपनी की सारी पेचीद्गिया समझ चाऊंगी बहुत सकून से कहती वो उट खड़ी हुई कांफरेंस रूम में सनाटा चागया दावर भाई का चेरा सुर्ख पढ़ गया वहां परवा किसे थी वह सलमालेकुम कहेकर अपनी चीज़ें उठाकर उसे एतमाद और वकार के साथ चलती दर्वाजे की सिब बढ़ गई जिसके साथ वो अंदर आई थी सुलिमान असखर की मगरूर बेटी पीचे से उसने किसी को कहते सुना था मगर वो बाहिर निकलाई परसों प्रिजेंटेशन थी और अगर वो अच्छी सी प्रिजेंटेशन दे कर प्रोजेक्ट एप्रूव करवा ले तो वो इन शाउसेंट परतों पे ये थाबित कर देगी कि सुलमान असखर का इंतखाब दरुस था बैट पे लैप्टॉप के सामने बैठी की पेट पे उंगलियां तेज़ दे चलाती वो पवे इन हे पूरे इन हे माक से अपने काम की दर्ब मतवजे थी प्रिजेंटेशन के लिए वो मकमल त्यारी से जाना चाती थी ताके कोई उस पे उंगली न उठा सके मसलसल काम के बाइस उसके हातों में दर्द हो रहा था सर के पीछे हिस्से में भी हलकी टीसें उठ रही थी उसका इरादा काम खतम करके दवा लेकर सोने का था हया फात्मों से पुकारते हुए कमरे तक आई सुबा अबा को घर शिफ्ट कर दिया किया था जिसके बाइसा वो बिलाखिस सब एक छट तले थे क्या कर रही हो उसके काख़ों फाइल्स और लैपटाप को देखकर फात्मों ने अफसोस से सर हिलाया क्या जरूरत थी ये सब करने की साइमा भाबी बहुत खफा हो रही थी कि जब ताया की मुझूदगी में तुम खूद करोगी तो सब कहेंगे कि उन पे बेतबारी जाहिर की जा रही है मुझे यही बेतर लगा था अमा अबा ने मुझे अपनी अनार्टी इंफ्रेक्ट बनाया था तो कुछ सोच कर ही बनाया होगा वो स्क्रीन से निगाहें हटाए भी न बोली अच्छा कर अरसल का वलीमा है क्या पहनोगी उफ यह शादियां जब जब बिमार होए थी इन चीजों का दिल ही नहीं करता था अरसल उनका सेक्रिंड कजन था फिर भी मेहन्दी और शादी पे वो और फात्मा नहीं गई थी अब वलीमे पे जाना जरूरी था कुछ भी पहन लोंगी मिक्स्ट कैधरिंग होगी उनकी उंगलियों से दर्द अब कलाईयों तक सरायत कर रहा था हाँ मिक्स्ट थी है मगर प्लीज उस दिन की तरह तो बटा मत लपेटना फात्मा उसके करीब बैट पे बैट दी नरूटे पांसे बोली पर अमा मिक्स्ट कैधरिंग जो है नकाब तो करना पड़ेगा वो अभी तक स्क्रीन के जानी मतवज्जे थी उसे पता नहीं चला कि उसने किस शेक को दावत दे डाली थी नकाब किसलिए क्या हो गया तुमें वहां किस से करना है नकाब कजन की शादी है वहां सब अपने ही होंगे वो हैरत और उससे बोली है आने रुक कर उने देखा अपना तो कोई नहीं होता अमा वो कजन से सगे भाई तो नहीं अब जब करती हूँ नकाब तो ठीक से करू न इसे सर के पिछले हिस्से से दर्द अपने बाजू तक बढ़ता हुआ मेसूस हो रहा था यूँ जैसे उसने अंदेखी उंगलियां हो और उसके सर को आइस्ता इस्ता अपने शकंजे में ले रहे हो तुम पागल होगे यो तुम फंक्शन में बुर्का ओड़ोगी बुर्का नहीं ओड़ रही बड़े दुबटे से ही काम चला लूँगी मिक्स्ट गैधरिंग जो है उसने हत्यो वसा लेचे को नरम और धीमा रखने की कोशिश की मगर मिक्स्ट गैधरिंग में भी मर्दों और उड़ों की टेबल सलग लग होती हैं है मर्द दूर होते हैं दूर कहां सामने ही तो बैठे होते हैं सब तरमियान में स्क्रीन तो नहीं हाइल होती और फिर जो वेटर्स औरतों की तरफ फिर रे होते हैं और असल के भाई वो तो हमेशा ही औरतों की तरफ होते हैं वो तो बच्चे हैं आप बीस-बीस साल के बच्चे हैं तुम बहस क्यों कर रही हो दर्द की लंबी उंगलिया अब उसकी कनपटी से होती पेशानी को अपने शकंजे में दे रही थी तकलीफ हर पल बढ़ती जा रही थी नहीं अमा पहस तो नहीं करें जिर्फ वजाहत करीं अपने नकाब की अच्छा पहले तो तुम नकाब नहीं लेती थी पहले तो तुम बहुत मॉडरन थी वो चुप हो गी समाना जहलियत का ताना कैसे चाबक की तना लगता है खाश ये ताना देने वालों को मालूम हो सके जी मैं पहले नहीं लेती थी लेकिन अगर आप करती हूं तो मुझे प्रॉपर तरीके से करना चाहिए तुम शादी पे नकाब लोगी तो लोग क्या कहेंगे वो जुझ जलाइ नहीं लूँगी तो लल्ला ताला क्या कहेंगा कुछ नहीं होता है यह ऐसे भी तो कितने गुना कर लेते हैं घीबत, कीले, यह सब गुना नहीं होता क्या सिफ नकाब ने करना गुना है दर्द की वुलादी, ग repetitive उसको सर को जकर लेने के बाद तब गर्दन तक फैलती जा रही थी उसे कंदों पे शदीद दबाव मैसूस होने लगा अम्मा मैंने कब कहा कि मैं बहुत नेक हूँ या कोई गुना नहीं करती लेकिन अगर मैं कोई नेक काम करना चाती हूँ तो मुझे मत रोके उसे लगा वो इतजा कर रही है मिन्नत कर रही है वो बनो करेजा से मिन्नत कर रही है अच्छा पहले तो तुमने कभी एसास ने किया गुना सवाब का जब अबा और ताया कहते थे तब तो तुम मानती नहीं थी फिर वोही पहले का दाना तो अमा अगर मैं टाया के कैने पिए लग की मानती तो मैं काबल कबूल होती मुझे शाबाश भी मिलती और वावा भी लेकिन अगर मैं अपनी मर्जी से लग की मानू तू मैं काबल कबूल नहीं हूँ उसने दुख से उन्हें देखा वो मास को बर्ची की तरह जखमी करती अजियत कंदों से गुजरती सीने में उतर रही थी मुझे बेकार के दलायल मत दो अपना एलेल भी मुझे मत असमाओ इरम की मंगनी पे थोड़े लोग थे बात दब गई लेकिन अगर इतने बड़े फंक्शन पे नकाब लोगी तो जानती हो लोग कितनी बातें बनाएंगे आप लोगों से डरती है जब कि अल्ला ज्यादा हकदार है कि उससे डरा जाए और लोगों को क्या है साइमादाई तो पहले भी मुझे बातें बनाती आई है मगर फात्मा बेजार हो चुकी थी हया शादियों पे कौन हिजाब लेता है मैं लेती हूं और मैं ले कर दिकाऊंगी नहीं मैं कोई दावा नहीं करी लेकिन अगर मैं अगर मैं अपने खांदान की वो पहली लड़की हूं जो शादियों में भी हिजाब ले तो मैं वो पहली लड़की बनूगी अम्मा तकलीफ उसके शर्यानों में किसी स्याल मादे की तरह तेरती अंदर सब कुछ जलाती दिल में कत्रा कत्रा गिरने लगी थी हया शादियों पे तो खैर होती है नहीं अम्मा शादियों पे ही तो इन तक्रीबात से ही तो खैर गम और शर्च जादा निकलते हैं कितना बुरा लगेगा तुम नकाब में बैटी होगी उन्हें रह रहकर उसके गम एकली पर अफसोस हो रहा था किसको बुरा लगेगा लोगों को मगर अल्ला दाला को अच्छा लगेगा अच्छा यानि हम जो नकाब नहीं करते तो हम सब काफिर हुए हाँ हम सब बहुत बुरे हुए मैंने ये कब कहा अमा मैं खुद नकाब लेती हूँ मगर किसी दूसरे पर तो तनकीद नहीं करती मैं तो किसी से कुछ भी नहीं कहती अमा उसकी आवाओ भी कही तरदब उसकी दिल को काट रहा था उल्टी चुरी से जिबा करे रहा था खंता की कोई जंग बनु करिजा के बगएर नहीं लड़ी जाती उसे भी बनु करिजा मिल गया था और वहां से मिला जहां से उसने कभी तसवर भी नहीं किया था तुम मत कोहो मगर तुमारा हिजाब चीख चीख कर यही कहता है कि मैं बहुत अच्छी हूँ और बाकी सब बुरे हैं उन्होंने हाथ उठा कर चमक कर कहा वो कहीं से भी एक महजब और तालीम याफ़ता खातून नहीं लाग रही थी अमा अगर कोई एज़ा समझता है तो यह उसके अपने अंदर के अन्सिकूरिटी है मेरा क्या कसूर? मैं तो किसी को बुरा नहीं समझती मैं तो बस आग से बचना चाहती हूँ तो यह सब पहले क्यों नहीं करती थी? बच्चमन से इल्म था तुम्हें जहन्म किया का या नहीं? पहले सिर्फ इल्म था अमा अब यकीन आगया उसने बहुत से आंसों अपने अंदर उतारे क्या लोगों ने वाकिछ समझ लिया है कि वो कहेंगे हम एमान लेया है और वो आजमाएना जाएंगे अच्छा सिर्फ परदा ना करना गुना है मा की बात ना मानना गुना नहीं है क्या कुरान में नहीं पढ़ा क्या वालदेन को उफ भी नहीं करते उसने जवाब में गहरी सांस ली अमा आपको भी पता है और मुझे भी पता है कि आप इस आयत को गलत जगा पे गलत तरीके से कोट कर रही है मैं आपको नरास नहीं करना चाहती मगर मैं अल्ला ताला को भी नरास नहीं कर सकती बस करो पता है मुझे ये सब तुम जहान के लिए कर रही हो वो ही ऐसी दक्यानुस्ती सोच का हामिल तुर्की में रह कर भी फरक नहीं पड़ा उसे देखती हूँ मैं किस तरह रोज फजर पे मस्जिद जा रहा होता है रोज फजर पे मस्जिद जा रहा होता है अमा कोई लड़की अपनी मर्जी से हिजाब लेने लगे तो सब ये क्यों फर्स कर लेते हैं कि वो किसी की दवाओ में आकर ये कर रही है कोई ये मानने को त्यार क्यों नहीं होता कि उस लड़की का अपना दिल भी कुछ कह सकता है मगर पहले तो तुम नहीं करती थी ना वो घुसे से कहती उठी और करो जिससे भी करना है नकाब मैं कौन होती हूँ कुछ कहने वाली वो तन्फन करती बाहीं निकल गें उल्टी चुरी अभी तक उसके दिल को काटे जा रही थी खून के कत्रे अंदर ही अंदर गिर रहती है माएं भी बास दफ़ा कितना दिल दुखाती है मगर उने कभी एहसास नहीं होता उसने आंकों को हतेली की पुछ से रगड़ा मगर आंसू फिर भी उबल पड़े जाड़े और भू की तकलीफ में खंदक खोदना खुटन होता है या बनुक्रीजा की बेवपाई सेहना उसने खुछ से पूचा और अगर ये दोनों साथ मिल जाएं तब उसका दिल अभी तक तकलीफ से रस हो रहा था प्रिजेंटेशन अच्छी चली गई जबके वलीमी का फंक्शन उससे भी अच्छा आद उसने नेवी ब्लू लिबास पैना था और बड़ा सदोबटा वैसे ही लिया जैसे इरम की मंगनी पे लिया था बैठी भी ज़रा अलग थी मगर ये नहीं के कट कर रही बलके हर एक से मिली वो ही सवाल और जवाब का सिलसला अलबता जारी रहा चेहरे से तो हटाओ ये वो विग्रा था जो हैरत और अच्छंबे से बहुत लोगों ने आकर दोराया और जवाब में वो एक सादा मस्कराहट के साथ कहती रही थेंक्यू मैं बलकुल ठीक हूँ अलबता सबकी बाते दिल पे बहुत जोर से लगती थी फात्मा ने कितनी ही दफ़ा उससे आंक से इशारा किया कि चेहरा पूरा खोल ले मगर जवाब में वो अबरू से पीछे की तरफ इशारा करती रहां मुवी मेकर मुवी बना रहा था वो जुंजरा गई ओहो फैमली बीडियो अपनों में ही रहेगी पाहिर थोड़ी दिखाएंगे बिलकुल वो असबात में सर हिला कर दूसरी जानिब देखने लगी सिर्फ शैला थी जो उसे यूं मिली जैसे कोई तब्दीली ही ना आयी हो उसकी आंके अलबता भी वैसी ही उदास और तकान से भरबूत थी मगर अब हया को वज़ा जानने की जरूरत नहीं रही थी उसने अभी एक दो फंक्शन्स हिजाब में अटेंड किये थे कल फात्मा से बहस की तकलीफ का असर अभी तक दिल पे था और शेला तो पिछले दो बरत से हर घमी खुशी में इसी तरह शर्कत करती रहती थी और पिर जब इनसान कहता है कि वो एमान लाया है तो वो आजमाया भी जरूर जाता है जाने शेला की तकलीफ कितनी थी और कब से थी सिनाम हो हम अजनबियों पे उसने गहरी सांस लेते हुए सोचा शादी के लिए दूसरे शेरों से आए कुछ देदार ताया फुरकान के घर ठेहरे हुए थे ताया ने रात में सब का खाना किया था उस वक्त पि उनका गर मेहमानों से भरा हुआ था जब वो प्रिजेंटेशन का बताने उनकी तरफ आई लौन में अंधेरा उतर आया था ताया बरामदे में ही खड़े थे अंदर जाने वाला दर्वाजा खुला था मगरा सपास कोई न था अंदर से लबता गहमा गहमी और रोनक किसी आवाजें आ रही थी आज प्रिजेंटेशन अच्छी हो गई है उमीद्य प्रोजेक्ट हमें ही मिलेगा वो नर्वियों बशाश्रत से बताने लगी जो सर्दमोरी की देवार उन दोनों के बीच दर आई थी वो उसे गिराना चाती थी जो बिदाओ से फितरी तोर पे अपनी ताया से बहुत महबत थी खेर मुझे तो इतनी उमीद नहीं है पताने तुम ठीक से करके भी आई हो या नहीं महां हनूस रुखाई थी वो बहुत उकड़े-उकड़े से लग रहे थे नहीं ताया अबा सब बहुत अच्छा हो गया वो पूरा होंबर करके गई थी वो खामोश रहे तन्हुए अब्रू और माते के बार बोस से खुश नहीं थे उसने एक और कोशिश करनी चाही अच्छा बाकर साब बता रहे थे कि साइड भी में बेंडर्स कुछ मसला कर रहा है सप्लाई रोकती है मैं सोच रही थी कि अगर मैं खूद वो एक दम रुकी दर्वासा खोड़कर दावर भाई बाहिर आ रहे थे हेया किसी में कान की अमल के तह दोबटा दो उंग्लियों से थोड़े से उठा कर नाक तक ले गई ताया ने चोंकर उसकी हरकत को देखा और पिर अंदर से आते दावर भाई को जो उसे देख कर रुक गे थे जैसे मुत जबजब हो कि खड़ा रहूं या वापिस चला ज़ाओ ये तुम किस से परदा कर रही हो ताया ने कवड़े कड़वे तेवरों से उसे देखा लम्हे भर को तो उसकी समझ में कुछ नहीं आया जी तुम मेरे बेटे से परदा कर रही हो ताया अबबा मैं तो उसने कुछ कहना चाहा मगर वो एक दम बहुत बुलन्द आवाज में बोलने लगे मेरे बेटे आवारा हैं लुफंगे हैं बदनियत हैं क्या किया है मेरे बेटों ने तो तुम उनके सामने परदा करने लगी हो उंची घुसेली आवाज ने उन्दर ही बाहिर खामोशी तारी कर दी वो बिल्कुल साकत सी बिना पलक चपके उने देख रही थी उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि ये क्या हो रहा है तुम मेरे ही घर में खड़े होकर मेरे बेटों को घटिया और नीट साबित करना चाती हो तुम मेरे बेटों को जलील कर रही हो वो घुसे से धाड़े दावर भाई ने नफी में सर हिलाया जैसे उने कतन ना लगा हो कि उनको जलील किया गया है अंदर से लोग बाहिर आने लगे कोई किचन के दर्वाजे से बाहि निकला कोई बरामदे के दर्वाजे से तमाशा सच गया था और तमाशाई जमा हो रहे थे मेरे बेटों ने सारी उमर भाईयों कितना ख्याल रखा तमारा अपना भाई तो उसका उस काफिर औरत के साथ मुँ काला करके बैट क्या है ना मगर तुम उल्टा मेरे बेटों के खिलाफ महास बना रही हो पूरे तुर्की में आवारा फिरते तुमें पर्दे का ख्याल नहीं आया था उसका जैसे सांस रुकिया उसी पर उनको देखा पर मुश्किल वो चनल लफ्स कह पाई जाही चच्चा आप ताया बुक्त समझाएं इन्हें गलत पहमी होई है मैं तो ठीक कह रहे हैं भाई ये ढखो सले तुम किसल के लिए करती हो पहले सारे जिंगी ख्याल नहीं आया अब कहां का इसलाम शुरू हो गया तुमारा वो जवाबन उतने ही गुसे में बोले थे पूरे खांदान में हमारा तमाशा बना कर रख दिया है सब बाते बना रहे हैं कि हया भी भी नकाब में खाना खा रही थी भूपर फटी फटी निगाहों से उन्हें देख रही थी इर्द इर्द लगे मजमा की नजरे तहकीर तन सिल्लत उसने क्या कुछ मैसूस नहीं किया था आप सब को क्या हो गया है वो बोलना चाहती थी मगर लबों से बस यहीं निकला ताया आपको तो हिजाब बहुत पसंद था आप तो पकवास मत करो मेरे सामने उन मेरी बात कान खोल कर सुन लो अगर तुम आइंदा मेरे घार आओगी तो मू लपेटे बगयर आओगी अगर तुम्हें मेरे बेटों को इस तरह जलील करना है तो मेरे घार में आइदा कदम मत रखना उंगले उठा कर मतंबा करते वो सुर्ख चेरा लिए बोले उससे मजीद खड़ा नहीं रहा गया वो एकदम पर्टी और अपने घर की तरफ दोड़ती चली गई पीछे तमाशयाईं का मजमें में कहीं फात्मा भी थी मगर वो भी उसका साथ देने के लिए आगे नहीं बढ़ी थी उन सब ने उसे अंधेरी खंदक में तनहा छोड़ दिया था अपने लान में वो बरामदे की सीड़ियों पे ही गिरने के से अंधास में बैट की उसके हाथ कांप रहे थे और कदमों में सकत नहीं रही थी आंखों से गरम गरब आंसों उबल कर पीटे जा रहे थे इतनी जिलत इतनी तहकीर इतना तमाशा ये ताया फुरकान थे सारी उमर इस हिजाब पे ही इकतलाफ रखने वाले ताया फुरकान अब हिजाब पर ही उसके खिलाफ हो गए थे उनका दिन शरीयत सब किदर गया था उसके गरदन घुटनों पे जुकी थी वो रुए चले जा रही थी पूरे खानदान के सामने ताया ने उसे जलील किया था उसे लगा वो अब कभी सर नहीं उठा सकेगी गाड़ी के अंदर आने की आवाज आई फिर कोई उसके साथ आ बैठा आज मेरा चलान होते होते बचा पूछो क्यूँ किसी और इदून में मैसूस सा बता रहा था वो एकदम खड़ी हो गई चहान ने हैरत से सर उठा कर उसे लेखा उसका चेरा आंसों से भीका हुआ था हया क्या हुआ मामो ठीक हो जाएंगे परिशान मत हो उसने यहीं अंदाजा लगाया कि वो अपा की वज़ा से रो रही है कुछ ठीक नहीं होगा अब कभी कुछ ठीक नहीं होगा वो रोते हुँ इतना ही कैब है फिर आंसों हर मंजर पे गालिब आने लगा वो पूछता रहे गया मगर वो अंदर दोड़ती चली आई थी पूरी रात वो सो नहीं सकी इतनी जिल्लत इतना तमाशा ताया दुरुस्त भी होते फिर भी यह कौन सा तरीका था बात करने का अब तक पूरी खांदान को पता चल चुका होगा वो हर जगा बे इज़त होकर रह गई थी रात पर वो रोती रही सुबा सर भारी हो रहा था फ्रेश होने तक उसमें फैसला कर लिया था कि आज वो अब बात करके ताया अबा को उनका टॉर्नी इंफेक्ट बना देगी ताया अबा को मसला उसके हिजाब से नहीं उसके आफिस आने से था सो अब वो ये सारा मसला ही खतम कर देगी नाश्टे की मेज पर वो और फात्मा केली थी सबीन फूपो अबा को नाश्टा करवा रही थी और जहान पता नहीं कहा था ये होता है माबाप की नफरमानी का अंजाम सारे खांदान में बेस्टी करवा कर रख दी फात्मा खुपकी से बोले जा रही थी वो सार जुकाई चंद लुप में बमुश्किल जहर मार कर सकी फिर उठाई ऐसे लमहों में वो इस सेमिनार में वापस पहुंचाया करती थी जो उसने आना तुलेन इस्तंबोल में एटेंड किया था उसे शीशे की देवारों से टकर खाकर गिर्दी चिडियां याद आती थी उसने भी तो अपने गिर्द ऐसी देवार खड़ी करती थी और ये लोग तो नहीं परिंदों की तरह थे पहले वो उनकी बात सुन लेती थी तो वो समझते थे कि अब भी सुनती रहेगी वो इस तरह उसको ठका नहीं सकते थे शीशे की देवारों से टकराने में नुकसान परिंदों कही होता है देवार को क्या फरक परता है अबबा उसी तरह नहीफों कमजोर से लग रहे थे उसे देख कर जरा से मसक्राए काम कैसा जा रहा है सब ठीक है अबबा उस ते बहुत से आंसु अपने अंदर उतार लिया बजाहिर मसक्रा कर बोली बहुत मेनत कर रही है ये लड़की फुपों मस्करा कर कहती नाश्टे के बरतन उठा रही थी पता नहीं उन्हें रात के वाके करन था या नहीं फिर भी उनसे निगाह ना मिला सकी आफिस में एक बुरी खबर उसकी मुंतजर थी ट्रैड सेंटर का प्रोजेक्ट उने नहीं मिला था इस बात ने तो उससे मजीद शकिस्ता दिल कर दिया उसने बाकर साब को बलवाया था कि उनको अपने इरादे से आगाह कर दे और वकील साब को बलवा सके मगर पहले उसने बेख्तियार ही वो तकलीर थे मुझू खुद ही उठा लिया इतनी अच्छी प्रिजेंटेशन दी थी फिर हमें प्रोजेक्ट क्यों नहीं मिला रात के वाके की धकन और रजियत उसकी आँखों में उतर आई थी उन्हें हमारा प्लैन पसंद नहीं आया वो शायद कुछ और चाहते थे अच्छा वो खामोश हो गई कुछ सोच कर उसने बाकर साब से कोई बात नहीं की और उन्हें भेज़ दिया उनके जाने के बाद उसने सारा प्रोजेक्ट प्लैन निकाला और रास सरनो जाइजा लेने लगी ठीक है कि वो अजाफिछ छोड़ देगी और ये भी ठीक है उसे इन मामलात का कोई तजर्बा नहीं मगर वो सिर्फ ये देखना चाहती थी कि उससे खल्टी का हुई तमाम खाके अच्छे थे बकोर आर्किटेक्ट बेहर शानदार मंगर जब उसने पहली दफ़ा उनको देखा था तो उसके जहन में क्या बात आई थी कुछ खेर अरामते लगा था उसे उसने जहन पे जोर दिया और एक्तम किसी बहती नदी के खिया उसके जहन में उमड आया मौत का कुवा और अगले ही लम ही उसे खलती नजर आ गई तावर भाई की शादी की कुछ शौपिंग फात्मा और उसने लाहोर से की थी किसी काम से वो शाय आलमी मार्केट चले गए खलती ये की कि अपनी कार ले गए वहाँ एक मल्टी स्टोरी पारकिंग बिल्डिंग में कार पार्क करना पड़ी वो भी चोती मंजिल पे गोल गोल घूमती मंजिले तंग तारीक जगा गाड़ी उपर चढ़ाना गोय यूँ था जैसे मोट के कुवे में ड्राइब करना तब से उसे मल्टी स्टोरी पार्किंग अमाराद बहुत बुरी लगी थी और अब उसके प्लैंट मेड ट्रेट सेंटर की पार्किंग एक चोटे रखबे पे मल्टी स्टोरी बनाई गई थी उसे तामिराती कामों का तजर्बा ना था मगर शॉपिंग का एक तवील और वसी तजर्बा था फिर ये इतनी बड़ी गलती उसे पहले क्यों नजर नहीं आई शायद इसलिए कि वो पहले खुद को कम इल्ट समझ कर आर्किटेक्ट पे भरोसा कर रही थी अंधी तकलीद मगर आप अपनी अकल से सोचा तो चोग गई लोग एक खुला और जमीनी पार्किंग लॉट पसंद करते और मल्टी स्टोरी पार्किंग बिल्डिंग्स तो उधर काम ही बनती है फिर आर्किटेक्ट ने ऐसा क्यों किया वो जा ही रही थी तो जरा अंसाहब से दो टोक बात तो कर ले यही सोच कर वो बाहर आई तुर्कों से उसने खुद चल कर जाना सीखा था वहां किसी से रास्ता पूछो तो वो आपके साथ चल कर अखिर मंजिल तक छोड़ आता था सो वो खुद आर्किटेक्ट साथ से मिलने चली आई लेकिन कोरिडोर के सीरे पे वो एकदम पीछे हुई वलीद और आर्किटेक्ट रिजवान साथ किसी बात पे हंसते हुए अंदर जा रहे थे वोल्टे कदमों वापिस आई एक सुर्ख बती जनले बुचने लगी थी कहीं कुछ गलत था कोई गड़बर थी वापिस अपनी सीट पे बैटी वो कितनी ही दे सोचती रही पिर अपने पर्स में मुबाइल के लिए हाट डाला तो वो मखमल का टुकड़ा भी नजर आ गया जिस पे सुनेरी धागे से दो इलफास लिके थे वो उसे दो उंगलियों से घुमाती उलट पलट करती सोचती रही फरार हर मसले का हल नहीं होता मसलों का हल ढूनना पड़ता है रास्ता तलाश किया जाता है मेजर आहमत का सबक उसे याद था चंद मिट में उसने अपना इरादा बदल दिया वो फिर से काम करने के लिए त्यार थी कोई उसके बाप से घदारी कर रहा था उसे सारी गड़बड के मंबा को ढूड़ना था कॉंफरेंस रूब में सब जमा थे वो बिना किसी को दे के सरबराही कुर्सी पर आकर बैठ तो गई थी मगर सर उठा कर ताया फुरकान दावर और जाही चच्चा को देखना उनसे निगा मिलाना कितना अजियत नाग था उसे अंदाजा नहीं था रात के जखमों से फेश से खून रसने लगा था मगर वो कितने अराम से उसके सामने बैटे थे जैसे कुछ हुआ ही ना हो तो आपने प्रोजेक्ट हार दिया ताया फुरकान नहोत भरी संजीत की से उसे मخاطिब किया उसने अपना जुका हुआ सर उठाया वो ताया फुरकान की बैटी की तना रात के पकड़े नहीं गई थी जैसा कि ताया ने एक दफ़ा उसे फून किया था कि वो सर ना उठा सकती ना ही वो जाही चचचा की बैटी की तना पूरे खांदान में चीख चिला कर दावर भाई को वेज़त करने की मुझरिम थी जाही चचचा ने उसे सक्स सुनाते हुए अपनी बैटी की हरकत को क्यों फ्रामोश कर दिया और ताया ने भी कभी दावर की इस वेज़ती पे बास परस की फिर अब मगर वो हिजाबी लड़की थी और कोई हिजाबी लड़की ये कितना ही कीचर उच्छानने के कोशिश करे उसे मेला नहीं कर सकता था जी सर मैंने हार दिया ताया की आँखों में आँखे डाल कर उसने सपाट अंदास में कहा क्या आप वज़ा बताना पसंद करेंगी वलीद की बात पे उसने गर्धन मोड कर उसी संजीत की से उसे देखा मैं आपको जवाब देनी हूँ वलीद साब तरुस्त फिर आपको मैं मतला करना चाहूंगा कि हम ग्रीन हाउस स्कीम वाला प्रोजेक्ट दिले करने पे मजबूर हो चुके हैं क्यूं वो चौंकी उसे मालूम था कि वो कितना एहम प्रोजेक्ट था क्यूंके बज़ट नहीं है पंस कम पढ़ रहे हैं हमारे पास इसको कैरी आउन करने के लिए इतना पैसा नहीं है उसने कागज हया के तरह पढ़ाया जिस पे एक लंबा सा टेकर लिखा था इतनी रकम का इंतजाम कैसे होगा वो साच में मुस्तरब हो गई मगर इस तरह प्रोजेक्ट बंद करने से तो बहुत नुकसान होगा फिर क्या करें ये मेरे अबा का प्रोजेक्ट था हम इसको यूँ कॉल आप नहीं कर सकते वो फिकर मंदी से कह रही थी तो हमें ये अमाउंट ला दो हम इसको जारी रखेंगे बात खतम साही चच्चा ने विजारी से कहा वो दोनों ताया चच्चा उसे यू मखातिब करते थे गोया वो उनके भाई की बेटी नहीं मुलास्मा हूँ वाकि अगर मैं आपको ये अमाउंट ला दूँ तो आप काम जारी रखेंगे कि आप जुबान दे रहे हैं उसका लेजा तेज हो गया उनका चैलन्ज करता मजाक उड़ाता अंदाज उसे पहले से जादा बुरा लगा था रात के जहम फिर से खुरचने लगे थे बिलकुल ताया फुरकान ने शाने चटके ठीक है मैं पीर की सुबा आपको अपने फैसले से आगा कर दूँगी वो फाइल बंद करते हुए हत्मी अंदास में बोली फिर जब वो आफिस वापिस आई तो मुबाइल बज रहा था उसने कुरसी पे तके तके अंदास में गेते हुए फोन उठाया नंबर जहान का था कैसी हो वो छूटते ही फिकरमंदी से पूछने लगा ठीक हूँ उसने उगलियों से पेशानी मसलते हुए जवाब दिया बेखवाबी के बाइस सर्म बेहत दर्द कर रहा था चलो फिर लंज साथ करते हैं मैंने एक छोटा सा टालियन रिस्टोरेंट देखा है तुम्हें एड्रेस समझाओं सारे दिन में वो पहली दफ़ा हांसी थी ये मेरा शहर है जहान मुझे इसके सारे रास्ते मालूम है रिस्टोरेंट का नाम बताओ वो भी हलका सा हंस दिया ओ सोरी एफटेंड में टालियन ओवन पे आ जाओ कार ड्राइवर चला रहा था वो पिछली नशिस्ट पे बैठी सेल्फोन पे नंबर मिला रही थी उसने अबा की नसियत पे अमल करने का सोचा था कॉल मिला कर उसने फून कान से लगा दे सच शुकर कि उन्होंने काल रिसीव कर ली असलाम लेकुम जिशान अंकर मैं हैया बात कर रही हूँ कार ट्राफिक के साथ बहती चली जा रही थी उसी तरह उसके तने प्रेशान एस साथ धीले पड़ते जा रहे थी उनसे बात खतम की तो आफिस से फोन आ गया वेंडर मॉल की सप्लाई खोलने पे तियार ना था और पुरानी कीमत पे तो हर्गिस नहीं सरासर ब्लैक मेलिंग थी और ब्लैक मेलर से तो से सखत नफरत थी कल मेरी मीटिंग अरेंज करवा दे वेंडर से मैं उन साहब से खुद बात करना चाहूंगी उसने बंद कर दिया कार रेस्टरेंट के सामने आ खड़ी हुई थी वो तालवी रेस्टरेंट की बालाई मन्सिल की सीड़ियां चर्थी उपर आई तो पहर का वक्ता तमाम मेजे खाली थी हॉल की एक दिवार शीशे की बनी थी जिस से नीचे डबल रोड और उसके पार ग्रीन बेल्ट के दरखत सबजा नजर आ रहा था शीशे की देवार के साथ कोने की मेज बे वो बैठा था उसे आते देकर वो धीरे से मुस्कुराया वो बीना किसी वक्त के उसे नकाब में पहचान लेता था पहली दफ़ा जब वो नकाब में उसके पास गई थी फ्रेडम फलोटेला के इतजाज के दिन तब भी उसने कोई हिरानी जाहिर नहीं की थी शायद वो हिरान कम ही होता था पहले फैसला कर लो के लंट किस की तरफ से है कुरसी खेंच कर बैठते हूँ इसने मेज पर अपना परस रखा आफ कोर्स तुमारी तरफ से है असखर एंडसिंस की काई मकाम एमटी मुझ गरीब आत्मी को लंटो करवा ही सकती है शूर उसने बशाश्रत से कहते हूँ मुबाइल परस में रखने के लिए परस खोला मखमल का टुकड़ा अंदरूनी जेब में हजार के एक नोट के साथ रखा था हजार का नोट वो जिब बंद करते हुए चोंकी फिर बिना मैसूस से अंदाज में परस को अंदर से देखा उसका रॉपों वाला पाउच आफिस में ही रह गया था अब सिवाए इस लावारिश से नीले नोट के उसके पास कुछ नहीं था अब क्या करो बारी उलचनों में पाउच उठाना याद ही नहीं रा अब क्या करे क्या हुआ M.D. साहिबा पैसे तो नहीं भूलाई वो मुस्कुराते हुए से देख रह था एक तो इस आत्मी की अकाबी नजरे उसने संबल कर परस बंद कर दिया तुम M.D. साहिबा से ऐसी गयर से मिंदाराना हरकत की तवक्यों कर सकते हो बजाहिर मुस्कुराते हुए वो सीधी हुई नहीं खेर आर्डर करो तुमारा शेहर है तुमें ज़्यादा पता होगा वो पीछे होकर बैठ गया है आने शोर कहते हुए मैनियों का अर्डर किया उसको लंच करवाना था और वो भी हजार के नोट से एटीम भी पाउच में था और वो कोई ऐसी हरकत नहीं कर सकती थी जिसे जहान को पता चले कि वो पैसे वाकी भूलाई है बरना अदाईगी कर देगा सवाल अना का था लेकिन एक हजार में उसे अतालवी लंच कैसे करवाओं उसने कदरे इस तराब से पहरिस देखी सुनो सिर्फ में कोर्स मंगवाना सराद, स्टार्टर और ड्रिंक्स के फालती खरजात मुझे पसंद नहीं है वो कुर्सी की पुष्ट से टेक लगाए मुस्कराहट दबाए उसे बगोर देखता कह रहा था ओके मुझे तो खासी भूक नहीं है दिली नहीं चा रहा ओर्डर दे कर उसने कार्ट रख दिया रहान ने मुस्कराहट दबाते हुए समझ कर सर हिला दिया चंद लम्हें खामोशी की नदर हो गए वो शीशे की देवार से बाहर देखने लगी उस शीशे से तो कोई परिंदा नहीं या टकराया था शायद परिंदे तामीर के बाद सिर्फ पहले मुस्म में टकराते हूँ बाद में आदी होकर रास्ता बदल लेते हूँ परिंदे की वज़ा से मुझे बेज़त किया तमाशा बनाया और घर से निकाल दिया इसके लावा कुछ खास नहीं जहान ने कदर तास्फ से नफ़ी में सर हिला दिया पुरानी आद्ते आसानी से नहीं जाती इस तरह लोगों को जलील करने के वो आदी है कितना असान है उनके लिए अपनी आना के बीचे रिच्टे तोड़ देना जो भी हैं मैं अपा के कुरसे उनके लिए खाली नहीं करूंगी ये फैसला में ने कर ली है अब इस किसे को बंद कर देती है तुम बताओ तुमने तुर्की वापसी का क्या सोचा है सब मुझसे यही पूछते हैं कि वापसी का क्या प्रोग्राम है लगते हैं मुझसे तांग आगे हैं दिल करता है मेरा के मासन की तरह कबूतर बन कर किसी गार में छुप जाओ उसने गालबन कोई तुर्क महावरा बोला था खेर अभी कुछ दी नीदर हूँ तुम्हें कब जाना है जुलाई शुरू हो चुका है मुझे पान जुलाई के बाद क्लिरेंस करवानी है अब बाके तब यह जरा संबल जाए फिर जाओंगी लंच आ गया तो वो अपने नकाब से बासानी छुरी कांटे की मतद़ से खाने लगी फिर किसी ख्याल के तहट बुचा जहान तुम्हें मेरा नकाब मेरा मतलब है तुम्हें अच्छा लगता है मेरा यू नकाब लेना वो जरा चौंका था आहां ठीक है उसने जरा उलचते हुए शाने उचकाए वो मुतमें होकर खाने लगी मगर वो चन्द लम्हें उसे देखता रहा था बिलाया तो उसने एक मुतमें सी सांस अंदर को उतारी नो सो पचास सिर्फ दो मेंन कोर्स बंगवाए थे इसलिए थाबित हुआ कि अगर पैसे कम हो तो बंदे कोल्डरिंग सराद और स्टार्टर जैसे फालतुलावाजमाट से परहिस करना चाहिए या काया किसी ख्याल के तहट बुचोंकी फालतुलावाजमाट उसका जहन आफिस की तरफ भड़क किया जहान नर्मी से उससे बिल ले लिया मैं पे करूंगा बुचोंकी नहीं ये तो मुझे मैं मज़ा कर रहा था लुच मेरी तरफ से है वो बीना एक लफ सुने फाल में पैसे रखने लगा उसने इसरार नहीं किया उसका जहन किसी और ही तरफ उलजावा था फालतुलावाजमाट